हेलो गाइस, मैं प्रकाश कुशवाहा बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target with Ajay sir में। दोस्तों, इस सेशन में UPSSSC anm से रिलेटेड आपने कमेंट बॉक्स में जो भी प्रश्न किए थे उसका आंसर मैं यहाँ पे देने वाला हूँ। जैसे कि cut off के बारे में, सबसे ज़्यादा तो आप लोग cut off के बारे में कॉल और मैसेज करते हैं। मैं एक बार जब cut off बता दिया तो कॉल और मैसेज करने से बदल तो नहीं जाएगा। और भी चीज़ें हैं जैसे संविदा वालों के नंबर कैसे जुड़ेंगे, कितने मिलेंगे, गलत प्रश्न के नंबर कैसे मिलेंगे, और अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई है तो क्या मेरा रिजल्ट आएगा, इन सबसे रिलेटेड आप लोग फ़ोन करते हैं, मैसेज करते हैं और दिन भर में डेढ़ सौ से दो सौ कॉल आप लोग कर रहे हैं और इतना कॉल उठाकर रेस्पॉन्स करना पॉसिबल नहीं है, आपको भी पता है, हमें भी अपनी पढ़ाई देखनी होती है। तो इसलिए आपसे पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग प्लीज़ इतने कॉल मैसेज ना करें। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दें, उस पर रिलेटेड मैं एक वीडियो बना दिया करूँगा। ठीक है बच्चों, तो देख लेते हैं हम लोग पहले सबसे पहले cut off के बारे में, फिर हम संविदा वालों के लिए, गलत प्रश्न के लिए और जो गलतियां हुई उसके बारे में बात करेंगे। तो cut off मैंने क्या बताई थी बच्चों, cut off जो मैंने बताई थी एक बार देख लेते हैं हम लोग। जनरल के लिए, जनरल के जो मैंने cut off बताई थी पचास नंबर, ठीक है, पचास में प्लस माइनस दो बताया था मैंने, नीचे मैं एक बार लिख देता हूँ, पचास में जनरल के लिए प्लस माइनस दो। प्लस माइनस दो का मतलब है कि ये प्लस का मतलब है कि ये जो cut off है पचास से बावन भी हो सकती है और माइनस का मतलब है पचास से अड़तालीस भी हो सकती है। ये फिक्स cut off नहीं है, एक्सपेक्टेड cut off है। और आप लोगों के पोल के हिसाब से मैंने जैसा कि कम्युनिटी पोस्ट में एक पोल डाला था कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग ये cut off बनाया गया है बच्चों। ठीक है, पोल के हिसाब से cut off बनाया गया है। ये मैक्सिमम cut off है, मैक्सिमम cut off बता रहा हूँ मैं जनरल के मैक्सिमम, इससे ज़्यादा cut off आपकी नहीं जाएगी, कम हो सकती है। ईडब्ल्यूएस के लिए बताया था, तो ईडब्ल्यूएस के लिए जो मैंने बताया था पैंतालीस प्लस माइनस दो, और ओबीसी के लिए जो बताया था वो भी बताया था पैंतालीस प्लस माइनस दो, ये cut off मैंने बताया था आप लोगों को। एससी के लिए जो मैंने बताया था चालीस प्लस माइनस दो, एससी के लिए चालीस प्लस माइनस दो। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, ईडब्ल्यूएस की थोड़ा सा मैं इसमें बात कर लेता हूँ। ईडब्ल्यूएस में ये जो पैंतालीस प्लस माइनस मैं दो आपको बता रहा हूँ, ये चालीस बयालीस आप मान लें, बयालीस प्लस माइनस दो या इससे भी कम रह सकती है। यानी आप लोग इस मान के चलिए ईडब्ल्यूएस में बयालीस प्लस माइनस दो आपके बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और ये नंबर कैसे बन रहे हैं, संविदा वालों के नंबर को जोड़ के मैं बता रहा हूँ। संविदा वालों के जो नंबर जोड़ के अगर इतने बन रहे हैं, या तो एक साल का हो, दो साल का हो, तीन साल का हो, चार साल या पाँच साल, और मैक्सिमम को पता है पाँच साल से ज़्यादा नहीं मिलेगा, तो इतने मैं जोड़ के बता रहा हूँ। एससी के मैं बता दूँ बच्चों तो चालीस, ठीक है, चालीस प्लस माइनस दो आप मान लेंगे एससी का। और अगर मैं पीएच कैंडिडेट की बात करूँ तो 30 प्लस माइनस पाँच आप लोग मान सकते हैं, 30 पीएच कैंडिडेट। वैसे पीएच कैंडिडेट के लिए अलग से सीट अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर आपने फॉर्म पीएच में भरा हुआ है, अगर पीएच की cut off बनती है तो इतनी cut off रह सकती है। अलग से सीट अवेलेबल दिखाई नहीं गई है, लेकिन फॉर्म पीएच से कुछ लोगों ने, कुछ बहनों ने भरा है, तो अगर सीट आ, अगर रिजल्ट आता है तो अलग से पीएच की cut off लगती है तो इतनी रह सकती है। एसटी की मैं बता दूं तो एसटी के 30 प्लस माइनस तीन, इससे अधिक cut off नहीं जाने वाली है। ठीक है बच्चों, तो मैंने बता दिया आपको, आप देख सकते हैं पुराना वीडियो जाके अगर नहीं देखा है तो लगभग लगभग सेम मैंने cut off उसमें बताई है। अब संविदा वालों के नंबर कैसे मिलेंगे मैं बता दूं। जैसे मान लीजिए आपने फॉर्म जब भरा था, फॉर्म जब आपने भरा था उस टाइम आपने एक्सपीरियंस डाला था one year, two year, three year, four year, five year. कुछ बच्चे सिक्स सेवन ईयर का कमेंट करते हैं। मैं बता दूं मैक्सिमम पाँच सालों का आप अगर एक्सपीरियंस आपके पास पाँच साल से ज़्यादा है तो भी आपको मैक्सिमम पाँच सालों का ही मिलेगा, पाँच साल से ज़्यादा का आपको नंबर नहीं मिलेगा। एक साल का तीन नंबर, दो साल का छः नंबर, तीन साल का नौ नंबर, चार साल का बारह नंबर, पाँच साल का पंद्रह नंबर। यानी अगर जनरल कैटेगरी में आप हैं और आपके पैंतीस नंबर हैं, पैंतीस नंबर आपके बन रहे हैं बच्चों, ठीक है, और पाँच साल आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको पंद्रह नंबर ऐड करके पचास नंबर आपके पास होने चाहिए। अगर जनरल कैटेगरी में है आपके फोर्टी सेवन नंबर बन रहे हैं, एक साल एक्सपीरियंस है तो आप इसमें जोड़ लेंगे तीन नंबर। ठीक है बच्चों, तो इस हिसाब से संविदा वालों के नंबर बनेंगे। संविदा वालों के नंबर जोड़ के cut off मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है बच्चों, और ये जो रिजल्ट अभी जारी किया जाएगा, रिजल्ट कब जारी किया अभी बात कर लें, रिजल्ट जारी किया जा सकता है आपका within one month, within thirty days के अंदर रिजल्ट जारी किया जा सकता है। ज़्यादा चांस है पहले भी जारी किया जा सकता है क्योंकि बच्चे इसमें कम है, रिजल्ट कभी भी जारी किया जा सकता है बच्चों। और संविदा वालों के नंबर हो सकता है कि रिजल्ट के साथ ही, जैसे आपने एक्सपीरियंस दिया है, एक्सपीरियंस जो दिया है उसमें आपने शो किया है, हो सकता है कि रिजल्ट के साथ ही संविदा वालों के नंबर जोड़ के उनके साथ साथ ही आ जाए, या ये भी हो सकता है कि संविदा वालों के नंबर ना जोड़े जाएं, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो उस टाइम पर आपको बुलाया जाएगा और उस टाइम आपके नंबर बनेंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जितना आपका एक्सपीरियंस उतना उतना ऐड करके अगर cut off आपकी बनती है सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा है जो अभी चांसेस है कि रिजल्ट के साथ ही जैसे रिजल्ट निकलेगा, रिजल्ट में आपने तीन साल, चार साल, पाँच साल, एक साल, दो साल आपने जितना भी फील किया है, जो, जो भी आपके पास एक्सपीरियंस है, आपने एक दो साल फील किया है तो हो सकता है प्लस छः नंबर जोड़ के, एक साल किया तो तीन नंबर जोड़ के आपने जितना किया उसमें से आप मल्टीप्लाई कर लेंगे थ्री से ठीक है, साल का थ्री से मल्टीप्लाई करके उतना नंबर जोड़ के रिजल्ट जारी किया जाए और जारी किया जाएगा रिजल्ट। लेकिन एक बात इसमें और है बच्चों, मैं बता दूं, रिजल्ट तो जारी कर दिया जाएगा, लेकिन एक्सपीरियंस का जो प्रूफ है वो आपको वहाँ पे देना होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम। मान लीजिए आपने दो साल का एक्सपीरियंस डाल दिया और आपके छः नंबर प्लस करके रिजल्ट आ गया, छः नंबर प्लस करके आपका रिजल्ट आ गया, लेकिन जब आपको आपके पास आपसे जब प्रूफ मांगा गया, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, जब छः नंबर का प्रूफ नहीं दे पाएंगे तो आपका सिलेक्शन रुक सकता है। अगर आपका छः नंबर इन छः नंबरों से ही सिलेक्शन हो रहा हो तो, तो आपने जो सही डाला होगा तो आपको फ़ायदा ज़्यादा मिलने वाला, गलत डाला होगा तो उतने नंबर कट सकते हैं बच्चों। ये तो संविदा वालों के हो गए। अब गलत प्रश्न के नंबर कैसे मिलेंगे ये भी बता दूं बच्चों। गलत प्रश्न तीन से चार बच्चों प्रश्न गलत है, हमारे आंसर की से आपने मिलाया या उस आंसर की से मिलाया तो तीन से चार आपको डिफरेंट दिखे होंगे, कुछ हमारे में भी गलत होंगे। गलतियाँ सबसे होती हैं। आयोग ने आयोग जब गलतियाँ कर रहा है तो हम तो हम भी तो उनसे कम ही पढ़े लिखे हैं, तो जाहिर सी बात है गलतियाँ तो हमसे भी होती है। आयोग गलती कर रहा है तो आयोग उसके लिए ऑब्जेक्शन लेता है। जैसे आंसर की निकल के आ रही है तो आंसर की के साथ साथ ऑब्जेक्शन एक फिल करना होगा। ऑब्जेक्शन आप जाके ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शन करने का तरीका क्या है बच्चों? ऑब्जेक्शन के लिए आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको बुक में, किसी ऑथेंटिक बुक में देखना। ऑथेंटिक बुक में अगर उसका आंसर है तो उसका फ़ोटो क्लिक करके ऑब्जेक्शन के साथ आपको वहाँ पे अटैच करना पड़ेगा। अटैच फ़ोटो क्लिक करके अटैच फाइल बना के आपको उसमें सबमिट करना होगा। ऑब्जेक्शन आपको डालनी होगी। जैसे ऑब्जेक्शन खुल के आएगा आपको नहीं पता है तो साइबर कैसे साइबर कैफ़े से जाके कराएंगे, कॉल एसएमएस करके परेशान नहीं करेंगे बच्चों, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। अगर कोई भी और डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। लेकिन रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ कॉल और व्हाट्सअप पे मैसेज आप लोग ना किया करें। अत्यधिक मैसेज और व्हाट्सअप पे व्हाट्सअप पे मैसेज और अगर आप ऐसे कॉल करते हैं तो हमें काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग ना किया करें, कोई बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी हो। और इसके अलावा जैसे आप लोग कहते हैं सर हमारा मायके का है, आ, पापा की तरफ से मांगा गया था कास्ट सर्टिफिकेट, मैंने नहीं लगाया। चलिए आपने जो भी लगा दिया, जो भी आपने लगा दिया, अब लगा दिया, अब रिजल्ट का वेट करिए। रिजल्ट आने के बाद से उसका क्या सोल्यूशन है मैं बताऊंगा आप लोगों को। अगर देखिए पहले बात की मायका का पिता के पक्ष का कम मान्य होता है। जब एक लड़की किसी लड़के से अदर कास्ट का मतलब है कि यहाँ कैटेगरी उसकी चेंज हो जाती है। जब मान लीजिए कोई लड़की ओबीसी की लड़की है और वो जनरल कैटेगरी के लड़के से शादी करती है, ठीक है बच्चों, उस कंडीशन में उस लड़की का जो कास्ट सर्टिफिकेट मान्य होगा वो पिता पक्ष का मान्य होता है, ठीक है बच्चों। इस कंडीशन में मांगा गया था पिता पक्ष का। अगर सेम कास्ट में सेम कैटेगरी में शादी हुई है तो पति का भी चल जाएगा बच्चों। तो इस तरीके से आपका ये मांगा गया था। तो आप इसके लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे, वेट करेंगे रिजल्ट का। और अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर या फिर कुछ date date of exam, city code या बुकलेट नंबर, ये सारी गलतियां हुई हैं। तो इसमें से सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी होता है रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर होता है। मान लीजिए रजिस्ट्रेशन नंबर आपका गलत है, रोल नंबर सही है, तो आपको रिजल्ट आने के चांसेस हैं 90% प्लस रहेंगे। और आपका रो, रोल नंबर गलत है, रजिस्ट्रेशन नंबर सही है, तो भी रिजल्ट आने के चांसेस 90% रहेंगे। लेकिन दोनों दोनों आपका गलत है, उस कंडीशन में आपको समस्या का सामना करना पड़ सकता है बच्चों। जबकि मैंने एग्जाम से पहले आप लोगों को बहुत समझाया भी था कि ये गलतियाँ ना करें। ठीक है बच्चों, cut off आपने देख ली, ये सारी चीज़ें देख ली। तो और कोई भी दिक्कत हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, मैं वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, love you all.